नंबर एक, गंदे टॉयलेट या गंदी जगह पेशाब ना करें। ऐसा करने से pesab me infection हो सकता है, यह बात महिलाएं अवश्य ध्यान दें। नंबर दो, पेशाब ज़्यादा देर तक न रोकें। ऐसा बार बार करने से किडनी खराब हो सकती है, क्योंकि पेशाब रोकते समय किडनी पर बहुत जोर पड़ता है। साथ ही साथ किडनी और यूरिन ब्लैडर में स्टोन की समस्या हो सकती है। नंबर तीन, पेशाब का बदबू और गाढ़ा पीला होना, ऐसा होने पर डॉक्टर से तुरंत सलाह लें। नंबर चार, पेशाब करते समय जलन होना, ऐसा होने पर ज़्यादा पानी पिएं और धनिया के पानी का सेवन करें, जिसको आपको रात में भिगोना पड़ेगा और सुबह में पिएं। यह आपको दस दिन तक करना पड़ेगा, जिससे आपको फायदा अवश्य होगा। नंबर पाँच, पेशाब हमेशा बैठकर करें। ऐसा करने से हम अपने यूरिन ब्लैडर में पेशाब बचे रहने की समस्या से बच सकते हैं, जो अधिकतर pesab karne ke baad में निकल जाता है। नंबर पाँच, कब कब करें पेशाब। खाने यानी भोजन के तुरंत बाद पेशाब जरूर करें, इससे गुर्दा यानी किडनी खराब नहीं होगी, कभी लकवा नहीं मारेगा। ध्यान रखें, स्नान से आधा घंटे पहले और बाद में भूलकर भी पेशाब न करें, अन्यथा पैरालिसिस हो सकता है। उम्मीद करती हूँ यह जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।